Jammu Kashmir में labour card के लिए online apply कैसे करोगे, इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप जेके building and other construction worker welfare board से अपने labour card के लिए online apply कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले आपके लिए इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है आपके, आप जो है वो मस्ट बी एप्लीकेंट आप Jammu kashmir के होने चाहिए और आप जो है वो मस्ट बी एक लेबर होने चाहिए। तो यहाँ पे डालना होगा अपना यूजर नेम और पासवर्ड। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका जो यूजर नेम है वो आपका मोबाइल नंबर रहेगा और जो आपको पासवर्ड सेंड किया था तब वही रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक here to continue पे क्लिक करना है। क्लिक here to continue पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है वर्कर रजिस्ट्रेशन का, तो आपको यहाँ पे registration form पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ई श्रम कार्ड नंबर फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्कर नेम फिल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जेंडर। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फादर नेम डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मदर नेम डालना है। मदर नेम डालने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना अपना ट्रेड, आपका प्रोफेशन क्या है, आप वेल्डर हो, मैकेनिक, मजदूर या हेड मजदूर हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना है अपना Aadhaar number. Aadhaar number fill करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा अपना फोटोग्राफ, जो कि जिसका मैक्सिमम साइज 100 केबी तक रहेगा। जो आपका फॉर्मेट रहने वाला है वो जेपीजी और पीएनजी में रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिग्नेचर या थंब इंप्रेशन अपलोड करना है, जिसका साइज आपका 100 केबी रहेगा और जो कि फॉर्मेट है वो जेपीजी और पीएनजी में रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी स्पोकन लैंग्वेज सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर देना। मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना टेम्परेरी एड्रेस फिल करना है। यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है अपना तहसील, विलेज, मोहल्ला। उसके बाद पिन कोड, पिन कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे पोस्ट ऑफिस डालना है। उसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो टेम्परेरी एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे टिक पे क्लिक करना है। टिक पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको बता रहा है कि number of working days in last 12 month, आपको यहाँ पे कम से कम 90 डेज डालना होगा। उसके बाद आपको बता रहा है whether you are self employed, तो आपको यहाँ पे अगर हो तो यस कर देना, अगर नहीं हो तो नो। उसके बाद आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्कर का बैंक सेलेक्ट कर देना कि आपका जो अकाउंट है वो किस बैंक में। उसके बाद ब्रांच नेम, उसके बाद आईएफएससी कोड और साथ में फिल करना होगा account number. Account number fill करने के बाद आपको इन दोनों पे टिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट फैमिली डिटेल पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो फैमिली मेंबर्स हैं वो ऐड करने होंगे। जितने भी आपके फैमिली मेंबर्स हैं उनको यहाँ पे आपको ऐड करना है। पहले आपको यहाँ पे एक एक करके मेंबर नेम डालना होगा। उसके बाद उसका आधार नंबर अगर आपके पास अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद उसका मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर देना कि वो मैरिड है या अनमैरिड, जिसको आप फैमिली मेंबर में डाल रहे हो। उसके बाद आपको यहाँ पे उसकी क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको सेलेक्ट कर देना कि उनका रिलेशन क्या है इस लेबर के साथ, हस्बैंड, डॉटर, हस्बैंड जो भी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर देना। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे एक जो है इसमें एक नॉमिनी सेलेक्ट कर देना है, जिसको भी आप नॉमिनी रखना चाहते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे tick as a select nominee, तो उसके बाद आपको ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट एंड अटैच डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करने हैं। इसके लिए जो आपके डॉक्यूमेंट्स की नीड रहेगी labour card के लिए, वो सबसे पहले आपकी एज सर्टिफिकेट, यानी आपके पास एज सर्टिफिकेट जो है वो आपकी स्कूल की या आपको म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की वेरीफाई होनी चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे आइडेंटिटी सर्टिफिकेट अपलोड करनी है, जिसमें आप अपना आधार कार्ड अपलोड कर सकते हो या आपके पास अगर वोटर कार्ड है तो आप आइडेंटिटी सर्टिफिकेट पे अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको एक एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट जो कि जेके बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन साइट से डाउनलोड करना होगा, वो आपको वेरीफाई करना है सरपंच से। उसके बाद आपको यहाँ पे एक एड्रेस प्रूफ सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो कि आप अपना आधार कार्ड डाल सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना राशन कार्ड डालना है। राशन कार्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे एक और डॉक्यूमेंट की नीड रहेगी, वो है आपका बैंक पासबुक। और इसमें जो आपको यहाँ पे जो फॉर्मेट रहेगा वो जेपीजी और जेपीजी और पीएनजी फॉर्मेट में रहेगा। यहाँ पे आपको पीडीएफ जो है वो एलो नहीं है। उसके बाद आपकी बात की जाए यहाँ पे अप टू 200 केबी तक अपना जो डॉक्यूमेंट है वो आप अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ प्रीव्यू पे आ जाओगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ से आपको अपने डॉक्यूमेंट चेक कर देना है। डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद आपको यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपना जो चालान है वो जनरेट कर सकते हो या आप यहाँ से अपनी जो ऑनलाइन पेमेंट है वो भी कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक करना है। ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो वन फोर्टी रुपीज़ है वो पे करने होंगे ऑनलाइन। उसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आप J&K बैंक से अपना जो अकाउंट से है वो पे कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना कि आपका डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग जो भी है। पेमेंट करने के बाद आप labour card के लिए अप्लाई हो जाओगे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो? उसके बाद आप जो है वो अपना स्टेटस चेक कर सकते हो कि आपका जो labour card है वो वेरीफाई हुआ है या नहीं। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, thank you.